नमस्कार दोस्तों, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज का Video हमारा Electrical Wiring पर है और ये Electrical Wiring का class 4 है। दोस्तों, आज के इस Video के द्वारा हम इलेक्ट्रिकल सर्किट को ड्रॉ करना सीखेंगे। दोस्तों, यदि आप इलेक्ट्रिकल फील्ड में नए हैं यानी कि बिगिनर हैं तो आपके लिए ये Video बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो प्लीज़ इस Video को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और यदि आपको ये Video पसंद आए तो प्लीज़ इस Video पर लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों देखिएगा, यहाँ पर मैंने आपके लिए एक सिंपल सर्किट बना के दिखाया हूँ। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, आपके पास यहाँ पर एक बल्ब है और एक switch है। अब यदि आपको इस बल्ब को कंट्रोल करने के लिए इस switch का इस्तेमाल करना है तो आप क्या करते हो कि ये जो हमारा switch है इसको फेज सप्लाई दे देते हो और जो switch है उसके आउटपुट टर्मिनल से वायर को कनेक्ट करके हमारा जो बल्ब है उसको फेज सप्लाई दे देते हैं। अब जो हमारा बल्ब है उसको न्यूट्रल सप्लाई भी चाहिए तो न्यूट्रल सप्लाई डायरेक्ट दे देते हैं। अब यदि यही सर्किट आपको Electrical drawing में बनाने के लिए कहा जाए तो आप किस प्रकार से बनाओगे? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको Electrical symbol का नॉलेज होना बहुत ही ज़रूरी है। दोस्तों, यदि आप Electrical symbols के बारे में नहीं जानते कि किस इक्विपमेंट के लिए कौन सा सिंबल होता है तो उसके लिए मैंने Video बना चुका हूँ, उस Video को आप देख सकते हैं, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। ठीक है दोस्तों, चलिए देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो हमारा बल्ब है उसका सिंबल कुछ इस प्रकार से होता है। अब यहाँ पे जो switch है उसका सिंबल कुछ इस प्रकार से होता है। अब यहाँ पे दोस्तों देखिएगा, यहाँ पे जो आपको कनेक्शन करना है वो सेम टू सेम इसके जैसे कनेक्शन करना है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है कि ये जो हमारा बल्ब है इसको चालू करने के लिए फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई चाहिए। तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, जो हमारा switch है इसको हमें फेज सप्लाई देना है। तो हम क्या करते हैं, जो हमारा फेज पावर सप्लाई है वहाँ से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और जो हमारा switch है उसको इनपुट पावर सप्लाई दे देंगे। सेम टू सेम यहाँ पे भी किया गया था। अब ये जो switch है इसके आउटपुट टर्मिनल यानी कि ये वाला टर्मिनल से हम क्या करते हैं, वायर को कनेक्ट करते हैं और उसको ले जाके बल्ब को फेज सप्लाई दे देते हैं। अब जो हमारा बल्ब है इसको न्यूट्रल सप्लाई भी चाहिए, तो इस बल्ब को न्यूट्रल सप्लाई देने के लिए हमारा जो न्यूट्रल सप्लाई होती है वहाँ से वायर को कनेक्ट करके बल्ब को न्यूट्रल सप्लाई दे देते हैं। अब दोस्तों देखिए, यहाँ पे जो सर्किट diagram बनाया गया है और यहाँ पे जो सर्किट diagram बनाया गया है सेम टू सेम है। बस यहाँ पे जो diagram देख रहे हैं वो पिक्टोरियल diagram है और ये सिग्मेट्रिक diagram है। दोस्तों, जब भी कोई व्यक्ति आपको ये कहता है कि इसका सर्किट बना के दिखाओ तो आप कभी भी इस टाइप का सर्किट diagram ना बनाएं, आपको केवल इस टाइप का सर्किट diagram बना के दिखाना होता है। ठीक है, चलिए अब दोस्तों देखिएगा, यहाँ पे जो हमारा switch था, यदि मैं इसको प्रेस करता हूँ, जैसे मैं इसको प्रेस करूँगा तो आप यहाँ पे देख सकते हो जो हमारा बल्ब है वो ग्लो हो गया है। इसका मतलब ये है कि हमारा जो बल्ब है उसमें पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते हुए जा रहा है। तो यहाँ पे जो हमारा बल्ब था वो ग्लो हो गया है। अब दोस्तों देखिएगा, ये जो बल्ब है इसको यहाँ पे चालू करने के लिए मैंने केवल एक switch का इस्तेमाल किया हूँ। दोस्तों अब यदि मैं आपसे ये कहूँ कि ये जो बल्ब है इसको चालू करने के लिए मुझे दो switch का इस्तेमाल करना है और दोनों switch में से कोई भी एक switch को प्रेस करूँ तो हमारा जो बल्ब है वो ग्लो हो जाना चाहिए। तो इसके लिए मैं किस प्रकार से कनेक्शन करूँ? तो दोस्तों यहाँ पे जो हम सर्किट diagram बनाएंगे उसमें हम क्या करते हैं, जो हमारा बल्ब है उसके लिए जो switch इस्तेमाल किया गया था उसके पैरेलल में एक और switch का कनेक्शन कर देंगे, जिससे क्या होगा दोस्तों, देखिए यहाँ से पावर सप्लाई दोनों switch में जाएगा। अब दोनों switch में से कोई भी एक switch को हम प्रेस करते हैं तो हमारा बल्ब ग्लो हो जाएगा। अब यदि मैं इस switch को भी प्रेस करूं तो हमारा बल्ब ग्लो होगा, और यदि इसको प्रेस करता हूं तब भी हमारा बल्ब ग्लो होगा। लेकिन यहाँ पे जो सर्किट diagram बनाया गया है इसमें एक कंडीशन होगा, यदि हमें इस बल्ब को बंद करना है तो हमें दोनों जगह से बंद करना पड़ेगा, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे मुझे बस ये एक्सप्लेन करना था कि यदि आपको एक बल्ब को दो जगह से कंट्रोल करना है तो आप पैरेलल में कनेक्शन करके कंप्लीट कर सकते हैं, यानी कि सर्किट diagram बना सकते हैं, ठीक है। चलिए, अब यदि आपको एक और बल्ब दे दिया जाता है और ये कहा जाता है कि आपके पास में दो switch है और दोनों switch को प्रेस करने के बाद ही बल्ब को चालू होना चाहिए, तो उस कंडीशन में आपको क्या करना होता है कि इन दोनों switch को सीरीज में कनेक्ट करना होता है। सीरीज में कनेक्शन करने के बाद बल्ब को पावर सप्लाई देंगे और जो हमारा बल्ब है उसको न्यूट्रल सप्लाई हम डायरेक्ट दे देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे जो हमारा बल्ब है, यदि हमें इसको चालू करना है तो हमें इन दोनों switch को चालू करना पड़ेगा। अब इन दोनों switch में से यदि कोई भी एक switch चालू नहीं है तो उस कंडीशन में हमारा जो बल्ब है वो ग्लो नहीं होगा, यानी कि पावर सप्लाई यहाँ तक नहीं पहुँच पाएगा, ठीक है। अब दोस्तों देखिएगा, यहाँ पे तो हम बात कर रहे हैं switch का। अब यदि हमारा जो switch है उसके जगह पे हमें यदि पुश बटन का इस्तेमाल करना है तो हम किस प्रकार से करेंगे, तो यहाँ पे सबसे पहले आप इसका symbol समझ लीजिए। दोस्तों देखिएगा, यहाँ पे मैंने आपको दो पुश बटन दिखाया हूँ। पहला पुश बटन एनओ है और दूसरा एनसी है। अब जो हमारा एनओ पुश बटन होता है उसका symbol इस प्रकार से होता है और जो एनसी पुश बटन होता है उसका symbol कुछ इस प्रकार से होता है। अब दोस्तों देखिएगा, यहाँ पे जो सर्किट diagram है, यदि मुझे इसी सर्किट diagram में केवल पुश बटन का इस्तेमाल करके सर्किट diagram को बनाना है तो कैसे करेंगे, तो यहाँ पे दोस्तों देखिएगा, आपको क्या करना होगा कि ये जो switch है इसको रिमूव करके वहाँ पे आपको NO NC push button का इस्तेमाल कर लेना होगा। दोस्तों यदि यहाँ पे एनओ पुश बटन इस्तेमाल करें तो आपका बल्ब ग्लो नहीं होगा। अब ये जो बल्ब है इसको चालू करने के लिए आपको इस पुश बटन को प्रेस करना पड़ेगा। जैसे इस पुश बटन को प्रेस करते हो तो आपका जो बल्ब है वो ग्लो हो जाएगा और जैसे इस पुश बटन को रिलीज कर दोगे तो आपका जो बल्ब है वो ऑफ हो जाती है। अब दोस्तों देखिएगा, यहाँ पे जो एनसी पुश बटन था इसका इस्तेमाल इस बल्ब को ग्लो कराने के लिए किया गया है। अब यदि आप इस पुश बटन को प्रेस नहीं करते हैं तब भी आपका बल्ब ये ग्लो करेगा, क्योंकि ये एनसी पुश बटन है और एनसी पुश बटन में क्या होता है, पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते हुए सीधे इस बल्ब में चली जाती है और जो बल्ब है वो ग्लो करेगा। अब जैसे ही आप इस पुश बटन को प्रेस करते हो तो क्या होगा, पावर सप्लाई यहाँ से ब्रेक हो जाएगा और ब्रेक होने के बाद क्या होगा, पावर सप्लाई आगे फ्लो नहीं हो पाएगा और जो बल्ब है वो ग्लो नहीं हो पाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप ये सीख सकते हो कि यदि आपको पुश बटन दिया जा रहा है और आपको कोई लॉजिक इस प्रकार से डेवलप करना है कि आपको पुश बटन प्रेस करने के बाद पावर सप्लाई को आगे फ्लो कराना है तो वहाँ पे आप एनओ पुश बटन का इस्तेमाल करिएगा। और यदि आपको ये कहा जाता है कि आपका जो पुश बटन है उसको प्रेस करने के बाद जो पावर सप्लाई आगे फ्लो हो रही थी वो बंद हो जाए तो उस कंडीशन में आपको एनसी पुश बटन का इस्तेमाल करना पड़ेगा।
दोस्तों, यहाँ पे जो पुश बटन है उसका इस्तेमाल हम कभी भी बल्ब को चालू बंद करने के लिए नहीं करते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको समझाने के लिए हूटर का इस्तेमाल कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मान लीजिए आपके पास में दो हूटर हैं और दोनों हूटर को कनेक्शन कुछ इस प्रकार से किया गया है। अब यदि आपको इस हूटर के द्वारा हॉर्न कराना है तो आपको इस पुश बटन को प्रेस करना पड़ेगा। इसको प्रेस करने पे ही हमारा जो हूटर है वो आवाज़ करेगा और यदि हम इसको प्रेस नहीं करते तो हूटर ऑफ रहेगा। लेकिन ये जो एनसी पुश बटन था इसमें ऐसा नहीं होगा। एनसी पुश बटन का इस्तेमाल करने पे हमारा जो हूटर है वो कंटिन्यूसली हॉर्न करते रहेगा। अब जैसे ही इस पुश बटन को हम प्रेस करेंगे तो हमारा जो हूटर है वो ऑफ हो जाएगा, यानी कि हॉर्न करना बंद कर देगा और दोबारा रिलीज करने पे हमारा हूटर चालू हो जाता है। दोस्तों, यहाँ पे बात हो रही है स्विचेस के बारे में, तो एक और switch आता है जिसको हम बोलते हैं लिमिट switch. दोस्तों, जो हमारा लिमिट switch होता है वो दो टाइप के आते हैं, एनओ लिमिट switch और एनसी लिमिट switch. अब आप जो लॉजिक डेवलप करोगे यानी कि जो wiring करोगे उस wiring के हिसाब से आपको एनओ या फिर एनसी एलिमेंट का इस्तेमाल करना होता है। दोस्तों, अब यदि मैं आपसे ये कह देता हूँ कि यहाँ पे जो हमारा लिमिट switch है, इन दोनों लिमिट switch का उपयोग करके बल्ब को ग्लो कराना है तो कैसे करोगे? तो दोस्तों देखिए, यहाँ पर हमने बल्ब ले लिया। दोस्तों, यहाँ पे जो बल्ब है इसको चाहिए फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई। दोस्तों, यदि आपको मैं ये कह देता हूँ कि ये जो हमारा बल्ब है इसको आपको पावर सप्लाई देना है इस लिमिट switch के द्वारा, तो आप क्या करोगे कि ये जो हमारा लिमिट switch है इसको input power supply phase supply के द्वारा दे दोगे और उसके आउटगोइंग टर्मिनल यानी कि लिमिट switch के आउटगोइंग टर्मिनल से ले जाके बल्ब को पावर सप्लाई दे दोगे। इसी प्रकार से यदि आपका जो लिमिट switch है उसमें एनसी कॉन्टैक्ट है और यदि आपको एनसी कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल करके बल्ब को ग्लो कराना है तो आप क्या करोगे, आपका जो फेज सप्लाई है वहाँ से वायर को कनेक्ट करके लाओगे और जो आपका लिमिट switch है उसको इनपुट पावर सप्लाई दे दोगे और जो लिमिट switch है उसके आउटगोइंग टर्मिनल से वायर को कनेक्ट करके बल्ब को पावर सप्लाई दे दोगे। अब इन दोनों बल्ब को हम न्यूट्रल सप्लाई भी दे देते हैं। दोस्तों, ये जो बल्ब है इसको यदि आपको चालू करना है तो इसको चालू करने के लिए आपका जो लिमिट switch का कॉन्टैक्ट है इसको चेंज करना पड़ेगा। यहाँ पे क्या होगा, यदि आप एनओ कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल करते हैं तो आपका जो बल्ब है वो ऑफ रहेगा। अब जैसे ही कोई ऑब्जेक्ट आके जो आपका लिमिट switch है उसको प्रेस करता है तो क्या होगा, इसका जो कॉन्टैक्ट है वो चेंज होगा और चेंज होने पे क्या होगा, इसका कॉन्टैक्ट एनसी बन जाएगा और एनसी बनने पे पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होके इस बल्ब को ग्लो करा देगा। दोस्तों, यदि आपने किसी बल्ब का कनेक्शन या फिर कोई इक्विपमेंट का कनेक्शन एनसी कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल करके किए हैं तो वहाँ पर क्या होता है, आपका जो एनसी कॉन्टैक्ट है उसको एनओ बनाने पर ही बल्ब ऑफ होगा। दोस्तों, यहाँ पे आपको समझाने के लिए मैं एक छोटा सा और सर्किट diagram बना लेता हूँ। दोस्तों, यहाँ पे मैंने क्या किया हूँ, हमारा जो लिमिट switch है उसको इनपुट पावर सप्लाई फेस के द्वारा दे दिया हूँ और इसका जो आउटपुट पावर सप्लाई है उसको ले जाके एक कॉन्टेक्टर को दे दिया गया है। अब यहाँ पे जो हमारा लिमिट switch है इसको ऑपरेट करने के लिए दरवाज़ा लगाया गया है। जैसे ही ये दरवाज़ा खुलता है तो क्या होगा, ये जो हमारा लिमिट switch है वो एनओ से एनसी बन जाएगा और एनसी बनने पे क्या होगा, पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होकर इस कॉन्टेक्टर में चली जाएगी और जो कॉन्टेक्टर है वो ऑन हो जाती है। अब यहाँ पे जो कॉन्टेक्टर इस्तेमाल किया जाता है उसके पावर सर्किट के द्वारा हम चाहे तो मोटर ऑन कर सकते हैं या फिर जो चाहे वो ऑन करा सकते हैं। तो दोस्तों, आज के लिए भी इस Video को यहीं पे रोक देते हैं। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्लास में। दोस्तों, यदि आपको ये Video पसंद आए तो प्लीज़ इस Video पर लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस Video को देखने के लिए धन्यवाद।